Namskar Doston, आज की इस video में बात करने वाले हैं नया voter id card के लिए ऑनलाइन आवेदन कैसे कर सकते हैं अपने mobile से। Step by step आपको इस video में बताएंगे और बहुत ही आसान तरीके से बताएंगे। अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए। इसके लिए हमें अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है और गूगल में हमें सर्च करना है वोटर रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन। सर्च करने के बाद यहाँ पर हमें वोटर रजिस्ट्रेशन का ऑफिशियल वेबसाइट देखने को मिल जाएगा, E C I dot G O V dot in, electioncommissionofindia। इस पर हमें क्लिक करना है और इसे ओपन करना है। अब इसके बाद यहाँ पर मैं वेबसाइट जो है कुछ तरीके से देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर हमें जो है रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन करने से पहले हमें कुछ बातों का ध्यान रखना है कि जैसे कि आपका उम्र जो है 18 साल होना चाहिए और 1 जनवरी को जो है 18 साल पूरा हो जाना चाहिए, तभी जाकर जो है आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसके लिए आपको जो है form 6 भरना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन करने के दो तरीके हैं। एक तरीका यह है कि आप चाहें तो वेबसाइट के माध्यम से कर सकते हैं और चाहें तो आप एप्लीकेशन मतलब ऐप के माध्यम से कर सकते हैं। इस video में आपको बताएंगे कि ऐप के माध्यम से कैसे करना है, क्योंकि ऐप से जो है आसानी से कर सकते हैं। अगर आप वेबसाइट के माध्यम से करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको एक लिंक दिखाई देगा यहाँ पर, voter portal dot E C I dot G O V dot in. इस पर क्लिक करके आप चाहें तो वेबसाइट के माध्यम से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और यहाँ पर ये जो है नया वर्जन है, इसका बीटा वर्जन है। अगर ऐप के माध्यम से करना चाहते हैं तो voter helpline app पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद जो है आपके फ़ोन में प्ले स्टोर ऐप ओपन हो जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पर हमें जो है voter helpline app देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर ये 17 एम बी का है। इंस्टॉल पर हमें क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर ये ऐप जो है डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा और डाउनलोड होने के बाद यहाँ पर ये जो है इंस्टॉल हो जाएगा। तो यहाँ पर ये डाउनलोड यहाँ पर ये शुरू हो चुका है। यहाँ पर मैं जो है थोड़ा सा हमें इंतजार कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर ये ऐप जो है डाउनलोड यहाँ पर ये हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर ये ऐप जो है इंस्टॉल हो जाएगा। इंस्टॉल हो जाने के बाद हमें ओपन पर क्लिक करना है और इस ऐप को ओपन करना है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें ऐप जो है कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पर जो है इसका डिस्क्लेमर है, अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ पर आप चाहें तो पढ़ सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर आपको जो है नीचे इस बॉक्स में क्लिक करना है I agree. इसके बाद यहाँ पर हमें नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पर आपको जो है अपने लैंग्वेज को सिलेक्ट करना है। जिस लैंग्वेज में इस ऐप को चलाना चाहते हैं उस लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर हम इंग्लिश को रहने देते हैं। इसके बाद यहाँ पर हमें नीचे गेट स्टार्टेड पर हमें क्लिक करना है और आगे बढ़ना है। अब इसके बाद यहाँ पर ये ऐप जो है कुछ इस तरीके से हमें देखने को मिल जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पर हमें जो है रजिस्ट्रेशन करना है, तो इसके लिए यहाँ पर हमें एक ऑप्शन दिखाई देगा वोटर रजिस्ट्रेशन का, इस पर हमें क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें एक ऑप्शन दिखाई देगा न्यू वोटर रजिस्ट्रेशन फॉर्म 6, इस पर हमें क्लिक कर देना है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर हमें जो है इसमें लॉगिन करने का ज़रूरत पड़ेगा, तो इसके लिए हमें पहले अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा। तो इसके लिए हमें नीचे एक ऑप्शन दिखाई देगा न्यू यूजर का, इस पर हमें क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद जो भी आपका मोबाइल नंबर होगा यहाँ पर आपको लिख देना है। मोबाइल नंबर लिखने के बाद हमें सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर जो भी आपका फर्स्ट नेम होगा, जो भी आपका नाम होगा, यहाँ पर आपको इसमें लिख देना है। इसके बाद जो भी आपका लास्ट नेम होगा यहाँ पर आपको लिख देना है।
अब इसके बाद अगर अपना ईमेल आईडी देना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको जो है अपना ईमेल आईडी यहाँ पर आपको लिख देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको जो है एक मजबूत पासवर्ड क्रिएट कर लेना है और पासवर्ड जो आपको एग्जाम्पल के लिए आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, कुछ इस तरीके से आपको जो है पासवर्ड को यहाँ पर बना लेना है। पासवर्ड लिखने के बाद यहाँ पर आपको जो है ओटीपी एक मोबाइल नंबर पर मिला होगा, इस ओटीपी को यहाँ पर आपको लिख देना है। ओटीपी लिखने के बाद हमें सबमिट पर क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पर लिखा है यूजर क्रिएटेड सक्सेसफुली। अब यहाँ पर ये जो है क्रिएट हो चुका है, यहाँ पर हमें ओके पर क्लिक करना है। अब इसके बाद अगर आप इसे सेव करना चाहते हैं तो आपको सेव पर क्लिक कर देना है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें जो है इसमें लॉगिन करना है, तो इसके लिए जो भी आपका मोबाइल नंबर होगा यहाँ पर आपको लिख देना है और जो भी आप पासवर्ड बनाए होंगे यहाँ पर आपको लिख देना है। इसके बाद यहाँ पर हमें सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। अब इसके बाद इस मोबाइल नंबर पर जो है आपके पास ओटीपी आएगा। ओटीपी लिखने के बाद हमें लॉगिन नाउ पर क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पर ये लॉगिन सक्सेसफुल हो जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पर मैं फिर से जो है वोटर रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर मैं न्यू वोटर रजिस्ट्रेशन form 6 पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर मैं नीचे लेट्स स्टार्ट पर क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पर जो हमें पक्का करना है कि हम पहले से भारत देश के नागरिक हैं और यहाँ पर जो है आपसे एक प्रश्न पूछा जाएगा। यहाँ पर लिखा है कि क्या आप जो है पहली बार फर्स्ट टाइम में वोटर आईडी के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो अगर कर रहे हैं तो आपको यस करना है और अगर आपके पास पहले से वोटर आईडी है तो आपको नो करना है। यहाँ पर हमारे पास जो है पहले से वोटर आईडी नहीं है, यहाँ पर हम पहली बार जो है इसके लिए अप्लाई कर रहे हैं तो हम यस को रहने देंगे। इसके बाद यहाँ पर हमें नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें जो है अपने स्टेट को सिलेक्ट करना है, मतलब हमें अपने राज्य को जो है सिलेक्ट कर लेना है। अब इसके बाद यहाँ पर चाहें तो अपना डिस्ट्रिक्ट जो है सिलेक्ट कर सकते हैं, जो भी आपका जिला होगा उसे आप जो है सिलेक्ट कर सकते हैं, ये कोई ज़रूरी नहीं है। जिस पर स्टार लगा होगा वही केवल जो है ज़रूरी है। इसके बाद यहाँ पर ये नीचे लिखा है असेंबली कंटेंसी, यहाँ पर जो आपको अपना विधानसभा को जो है सिलेक्ट करना है। अगर आपको पता है तो आप चाहें तो जो है सिलेक्ट कर सकते हैं और अगर आपको नहीं पता है तो जो चाहें तो आप अपने घर से जो है पूछ सकते हैं जिनका भी वोटर आईडी बना होगा। तो यहाँ पर हमें जो है पता है तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, जो है अपना विधानसभा जो हम इसमें सिलेक्ट कर लेते हैं। इसे भी आप चाहें तो जो है छोड़ सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर आपको जो है अपना डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करना है तो इसमें क्लिक करते हैं। इसके बाद यहाँ पर ये जो है इसमें कैलेंडर यहाँ पर ये ओपन हो जाएगा। यहाँ पर जो अपना डेट ऑफ बर्थ आपको जो है सिलेक्ट कर लेना है, जो भी आपके डॉक्यूमेंट में होगा। तो यहाँ पर जो हम डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर हमें जो है ओके पर क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पर ये डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर ये सेट हो जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पर हमें जो है अपना बर्थ डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, मतलब जन्मतिथि प्रमाण अपलोड करना है। तो इसके लिए हमें document for proof of DOB पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैं जो है कई तरह के डॉक्यूमेंट देखने को मिल जाएंगे, जैसे बर्थ सर्टिफिकेट आप चाहें तो अपलोड कर सकते हैं। इसके अलावा Aadhaar card, PAN card, driving licence है। इसके अलावा आप चाहें तो अपना 10 या फिर 12 का मार्कशीट जो है सर्टिफिकेट अपलोड कर सकते हैं। इसके अलावा इंडियन पासपोर्ट्स है या फिर कुछ अन्य प्रमाण पत्र है।
प्रूफ के लिए, तो आप चाहें तो जो है अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, यहाँ पर जो हम अपना आधार कार्ड जो हम सिलेक्ट कर लेते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर हमें डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है। डॉक्यूमेंट को अपलोड करने से पहले हमें कुछ बातों का ध्यान रखना है, जैसे कि डॉक्यूमेंट जो है सेल्फ अटैच्ड होना चाहिए, मतलब उस डॉक्यूमेंट पर जो है आपका सिग्नेचर होना चाहिए। जैसे कि अगर अपना आधार कार्ड आप अपलोड कर रहे हैं तो आधार कार्ड का जो भी फ्रंट का फ़ोटो होगा और जो भी बैक का फ़ोटो होगा, दोनों का फ़ोटो होना चाहिए एक पेज पर, और उसके नीचे जो है आपका सिग्नेचर होना चाहिए। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। और इसके अलावा जो है वह जो भी डॉक्यूमेंट होगा वह जे पी ई जी या फिर जे पी जी फाइल में होना चाहिए और दो एम बी से जो है अधिक नहीं होना चाहिए। तो अब इसके बाद यहाँ पर मैं जो है अपलोड पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर मैं दो तरह के ऑप्शन दिखाई देंगे, कैमरा और गैलरी। अगर अपने कैमरा के माध्यम से फ़ोटो कैप्चर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो गैलरी को सिलेक्ट कर सकते हैं। जो भी आपके फ़ोन में पहले से डॉक्यूमेंट होगा यहाँ पर आपको जो है देखने को मिल जाएगा। अपने डॉक्यूमेंट को हमें जो है सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आपका डॉक्यूमेंट आ जाएगा। अगर आप इसे क्रॉप करना चाहते हैं तो यहाँ से आप चाहें तो जो इसे आप क्रॉप कर सकते हैं। यहाँ पर जो इसको हम क्रॉप कर लेते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर हमें जो है ऊपर सही के निशान पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको जो है नीचे आना है। इसके बाद अगर आप इसे देखना चाहते हैं तो आपको प्रीव्यू पर क्लिक करना है। इसके बाद जो भी आपका डॉक्यूमेंट होगा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पर मैं जो है इसे हटा देना है। इसके बाद यहाँ पर मैं जो है नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पर आपको जो है अपना फ़ोटो अपलोड करना है। फ़ोटो अपलोड करने से पहले हमें कुछ बातों का ध्यान रखना है कि जैसे कि फ़ोटो का जो भी साइज होता है वह जो है 200 के बी से अधिक नहीं होना चाहिए और जो भी उसका फॉर्मेट है वह जे पी ई जी और जे पी जी फाइल में होना चाहिए। अब इसके बाद यहाँ पर हमें जो है अपलोड पिक्चर पर क्लिक करना है। इसके बाद हमें दो ऑप्शन दिखाई देंगे, कैमरा और गैलरी। अगर कैमरा के माध्यम से फ़ोटो कैप्चर करना चाहते हैं तो कैमरा पर क्लिक करना है। अगर आपके पहले, पहले से फ़ोन में फ़ोटो है तो आपको गैलरी पर क्लिक करना है। इसके बाद जो भी आपका फ़ोटो होगा उसे आपको जो है सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर अगर आप इसे क्रॉप करना चाहते हैं तो आप क्रॉप कर सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर मैं जो है सही के निशान पर क्लिक करना है। इसके बाद जो भी आपका फ़ोटो होगा यहाँ पर ये आ जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पर आपको जो है अपने जेंडर को सिलेक्ट कर लेना है। अब इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है। जो भी आपका नाम होगा यहाँ पर आपको जो है अपने नाम को लिख देना है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, अपने नाम को यहाँ पर हम जो है लिख देते हैं। नाम को लिखने के बाद यहाँ पर मैं जो है नीचे एक बॉक्स दिखाई देगा, यहाँ पर लिखा है नेम इन रीजनल। इस बॉक्स में हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो भी आपका नाम होगा ऑटोमेटिक जो है ट्रांसलेट होकर के हिंदी में यहाँ पर ये आ जाएगा। अगर आपको जिसमें कुछ चेंज करना है, मतलब आपको कुछ सुधार करना है, तो यहाँ से आप चाहें तो जो इसमें सुधार कर सकते हैं, कुछ इसमें एडिट कर सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर आपको जो है अगर आपके पास कोई सर नेम है तो अपना सर नेम दे सकते हैं, ये कोई ज़रूरी नहीं, इसे आपको जो है छोड़ देना है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें जो है नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर अपने आधार के बारे में जानकारी देना चाहते हैं तो दे सकते हैं। अगर आपके पास आधार कार्ड है तो अपना आधार नंबर यहाँ पर हमें लिख देना है, और अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तब आपको जो है इस बॉक्स में क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें जो है अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर हमें देना है। जिनका भी वोटर आईडी आप बना रहे हैं या फिर अपना बना रहे हैं तो आपको जो है अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर लिख देना है। अब इसके बाद अगर अपने संबंधित लोगों के मोबाइल नंबर देना चाहते हैं जैसे फादर या फिर मदर, तो यहाँ पर आप दे सकते हैं मोबाइल नंबर।
और इसके अलावा अगर अपना ईमेल आईडी देना चाहते हैं तो अपना ईमेल आईडी दे सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर ये डिसेबिलिटी के बारे में है, अगर आपको जो है कुछ प्रॉब्लम है, कुछ समस्या है, कुछ दिव्यांग है तो इसके बारे में जो है सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर कुछ भी दिक्कत नहीं है तब आपको जो है छोड़ देना है और यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पर आपको जो है अपने रिलेशन टाइप को सिलेक्ट करना है, जिस भी संबंधित के बारे में जानकारी देना चाहते हैं, जैसे पिता माता के बारे में जानकारी देना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको जो है सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर हम फादर के बारे में जानकारी देना चाहते हैं तो फादर को रहने देते हैं। इसके बाद यहाँ पर मैं जो है नीचे आना है, जो भी आपके फादर का नाम होगा यहाँ पर आपको जो है लिख देना है। यहाँ पर जो हम इसको क्या करते हैं लिखते हैं। इसके बाद यहाँ पर मैं जो है नीचे एक बॉक्स दिखाई देगा, यहाँ पर लिखा है name of relative in regional, तो यहाँ पर हमें क्या करना है, इस बॉक्स में क्लिक करना है। इसके बाद जो भी नाम होगा यहाँ पर ये ऑटोमेटिक जो है हिंदी में ट्रांसलेट हो जाएगा। अगर आपको जो इसमें कुछ गड़बड़ लगता है, कुछ आपको चेंज करना है तो आप जो है चेंज कर सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर आपको जो है एक ऑप्शन मिलेगा लास्ट नेम ऑफ रिलेटिव, अगर कुछ इनका लास्ट नेम है तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं या फिर आप जो है छोड़ सकते हैं, इसको हम छोड़ देते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर मैं जो है नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पर मैं जो है अपने बारे में फुल एड्रेस भरना है, मतलब जो भी आपके डॉक्यूमेंट में मेन एड्रेस होगा। यहाँ पर ये लिखा है हाउस, बिल्डिंग या फिर अपार्टमेंट नंबर जो भी होगा यहाँ पर आपको लिखना है। जैसे कि अगर अपना आप हाउस नंबर देना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको जो है अपना लिख देना है। अगर आपको अपना हाउस नंबर नहीं पता है तो जो भी आपके घर में जिनका भी वोटर आईडी बना होगा उनके वोटर आईडी में जो है हाउस नंबर जो है आपको देखने को मिल जाएगा। आप चाहें तो जो है वो लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जो है लिख देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको जो है नीचे वाले बॉक्स में क्लिक करना है। इसके बाद जो है ऑटोमेटिक इसमें भी यहाँ पर ये ऐड हो जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पर आपको जो है अपना स्ट्रीट एरिया, लोकेलिटी, मोहल्ला, रोड जो भी होगा यहाँ पर आपको जो है भरना है, मतलब जो भी आपके डॉक्यूमेंट में होगा। जैसे कि अगर अपना विलेज लिखना चाहते हैं तो आपको जो यहाँ पर क्या करना है, अपना जो भी विलेज होगा यहाँ पर आपको जो इस तरीके से एक तरह से आपको जो है लिख देना है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, अपना विलेज यहाँ पर हम लिख देते हैं। इसके बाद यहाँ पर हमें जो है इस बॉक्स में क्लिक करना है नीचे वाले। इसके बाद यहाँ पर जो ऑटोमेटिक हिंदी में यहाँ पर ये आ जाएगा। अगर आपको जो इसमें कुछ चेंज करना है तो यहाँ पर आप चाहें तो जो इसमें चेंज कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर ये लिखा है विलेज, तो यहाँ पर इसको हटा कर यहाँ पर लिखेंगे हम ग्राम, तो यहाँ पर लिख देते हैं हम ग्राम इस तरीके से। इसके बाद अगर आप इसमें जो कुछ और चेंज करना चाहते हैं तब आपको क्या करना है, इसे आपको जो हटा देना है और जो भी एक तरह से आप हिंदी में लिखना चाहते हैं आपको यहाँ पर आपको जो है लिख देना है इस तरीके से। इसके बाद यहाँ पर आपको जो है अपना टाउन या फिर विलेज लिखना है। जैसे कि यहाँ पर हम इसमें लिखेंगे पोस्ट, तो यहाँ पर लिखते हैं पोस्ट। इसके बाद जो भी आपका पोस्ट होगा यहाँ पर आपको जो है लिख देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको जो है नीचे वाले बॉक्स में क्लिक करना है। इसके बाद ऑटोमेटिक जो है यहाँ पर ये हिंदी में हो जाएगा। अगर आपको जो इसमें कुछ हिंदी में चेंज करना है तो आप यहाँ से चाहें तो जो है बहुत ही आसानी से जो है आप चेंज कर सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर आपको जो है अपने पोस्ट ऑफिस का नाम लिखना है, जो भी आपका पोस्ट ऑफिस का नाम होगा यहाँ पर आपको जो उसको लिख देना है। यहाँ पर हम जो इसको लिख देते हैं। इसके बाद यहाँ पर मैं जो है नीचे वाले बॉक्स में क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर जो है ऑटोमेटिक यहाँ पर ये ट्रांसलेट हो जाएगा हिंदी में। इसके बाद यहाँ पर अगर आपको चेंज करना है तो चेंज कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको जो अपने पोस्ट ऑफिस का जो भी पिन कोड होता है उसे आपको जो यहाँ पर लिख देना है। जो भी आपका पिन कोड होगा यहाँ पर आपको जो है लिख देना है।
अब इसके बाद अगर आप जो है अपने तहसील के बारे में जानकारी देना चाहते हैं तो यहाँ पर दे सकते हैं, जैसे कि जो भी आपका तहसील होगा, जो भी उसका नाम होगा, यहाँ पर आपको जो है तहसील का नाम लिख देना है, ये कोई ज़रूरी नहीं है। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे वाले बॉक्स में क्लिक करना है। इसके बाद ऑटोमेटिक जो यहाँ पर इसका नाम हिंदी में हो जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पर आपको जो है अपना एड्रेस प्रूफ आपको यहाँ पर ये अपलोड करना है। तो इसके लिए आपको जो है document for proof of address पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जो है कई तरह के डॉक्यूमेंट देखने को मिल जाएंगे, जैसे वाटर कनेक्शन का बिल हो गया, इसके अलावा इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन हो गया, जो भी बिजली का बिल होता है, बिजली कनेक्शन का बिल होता है। इसके अलावा जो है गैस कनेक्शन हो गया, आधार कार्ड हो गया, और जो भी आपका पासबुक होता है बैंक का या फिर पोस्ट ऑफिस का, इसके अलावा इंडियन पासपोर्ट हो गया। इसी तरीके से आपको जो है कई तरह के डॉक्यूमेंट देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर जो हम अपना आधार कार्ड जो लगाएंगे एड्रेस प्रूफ के लिए, तो यहाँ पर हम आधार कार्ड को सिलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर हमें एक बात का ध्यान रखना है कि एक तरह से सेल्फ अटेस्ड जो होना चाहिए, मतलब जो है उस पर आपका सिग्नेचर होना चाहिए डॉक्यूमेंट के नीचे। अब इसके बाद यहाँ पर हमें जो है नीचे अपलोड पर हमें क्लिक करना है और यहाँ पर हमें एक बात का ध्यान रखना है कि जो फाइल का साइज है दो एम बी से जो है अधिक नहीं होना चाहिए और फाइल का फॉर्मेट जो है जे पी ई जी या फिर जे पी जी में होना चाहिए। तो हम अपलोड पर क्लिक करते हैं। इसके बाद यहाँ पर हमें गैलरी को सिलेक्ट करना है। इसके बाद जो भी आपका डॉक्यूमेंट होगा उसे आपको जो है सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आपको जो है अगर क्रॉप करना चाहते हैं तो यहाँ से आप चाहें तो जो है क्रॉप कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको सही के निशान पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर जो है डॉक्यूमेंट यहाँ पर ये अपलोड हो जाएगा। अगर आप देखना चाहते हैं तो प्रीव्यू पर क्लिक करके दे सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर आपको जो है नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर अगर आप चाहें तो अपने संबंधित लोगों का जानकारी दे सकते हैं, जैसे कि अगर आपके घर में किसी का वोटर आईडी बना है, जैसे फादर मदर का, तो यहाँ पर आप जाएँ तो जो है उसके बारे में जानकारी दे सकते हैं। अगर आप देना चाहते हैं तो आपको जो है सिलेक्ट कर लेना है, जैसे कि यहाँ पर हम मदर को सिलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको जो है इनका जो भी नाम होगा यहाँ पर आपको जो है लिख देना है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, नाम को लिख देते हैं। इसके बाद इनका जो भी एक तरह से वोटर आईडी बना होगा, जो भी voter ID card का नंबर होता है, यहाँ पर आपको जो है लिख देना है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, इसको जो हम यहाँ पर लिख देते हैं। ये कोई ज़रूरी नहीं है, अगर आप नहीं देना चाहते हैं, अगर आप इसके बारे में जानकारी नहीं देना चाहते हैं तो आपको छोड़ देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको जो है नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें डिक्लेरेशन लेना है, मतलब हमें निर्णय लेना है। यहाँ पर हमें जो है अपने डिस्ट्रिक्ट, अपने ज़िले को हमें सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर जो अपने ज़िले को जो हम सिलेक्ट कर लेते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर ये लिखा है विलेज या टाउन, जो भी आपका विलेज या फिर जो भी आपका शहर होगा, जो भी गांव या शहर होगा, यहाँ पर आपको उसके बारे में जानकारी देना है। तो जो भी एक तरह से हमारा गांव का नाम होगा यहाँ पर हमें लिख देना है, या फिर जो भी शहर का। अब इसके बाद यहाँ पर हमें जो है नीचे एक बॉक्स दिखाई देगा, इसमें हमें जो है डेट को सिलेक्ट करना है, मतलब एक तरह से इस पते पर जो हम रह रहे हैं, तो यहाँ पर हमें जो है सिलेक्ट डेट पर क्लिक करना है। इसके बाद एक तरह से अगर आप चाहें तो अपना जो भी डेट ऑफ बर्थ है उसे भी चाहें तो आप सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप मतलब इस पते पर जो है कब से रह रहे हैं, जो भी उसका डेट होगा उसे आप जो सिलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, जो भी हमारा डी ओ बी है, जो भी डेट ऑफ बर्थ है जो है उसे क्या करते हैं जो है सिलेक्ट कर लेते हैं।
इसके बाद हमें ओके कर देना है। इसके बाद यहाँ पर डेट इसमें जो है आ जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पर हमें जो है नीचे आना है और इन सब चीज़ों को हमें पढ़ लेना है। अब इसके बाद यहाँ पर हम नीचे आते हैं। नीचे आने के बाद यहाँ पर जो भी आपका नाम होगा यहाँ पर आपका दिखाई देगा, जो भी आवेदक का नाम होगा। अब इसके बाद यहाँ पर आपको जो है पहले से आप एप्लीकेशन को आपको लिखना है, मतलब एक तरह से आप एप्लीकेशन जो एक तरह से जो भी आवेदन कर रहे हैं या कहाँ से कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एक तरह से जो भी आपका मतलब एड्रेस होगा यहाँ पर आपको लिख देना है। जैसे कि एक तरह से जो भी हमारा गाँव का नाम है यहाँ पर हम इसको लिख देते हैं। इसके बाद यहाँ पर हमें जो है नीचे आना है और डन पर हमें क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो है ये फार्म है छः का यहाँ पर ये प्रीव्यू आपको देखने को मिल जाएगा। मतलब जो कुछ भी आप फार्म भरे हैं इसके बारे में यहाँ पर आपको जानकारी देखने को मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं जो कुछ भी एक तरह से हम पहले से फार्म भरे हैं यहाँ पर जो आपको ये सब कुछ जानकारी देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, सब कुछ जानकारी को देख लेना है, सब कुछ जानकारी सही है या फिर नहीं सही है, और जो कुछ भी आप इसमें अपना डॉक्यूमेंट्स लगाए हैं, ठीक है, इन सब के बारे में आपको जानकारी देख लेना है। अगर सब कुछ सही है तब आपको जो इसे कन्फर्म करना है। कन्फर्म पर क्लिक करना है। कन्फर्म पर क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैं जो है थोड़ा सा इंतजार करना है। इसके बाद यहाँ पर जो है आपका एक तरह से जो भी फॉर्म है यहाँ पर ये जो है सबमिट हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है thank you your application has been submitted successfully, और जो भी डेट होगा यहाँ पर आपको दिखाई देगा, और जो भी आपका रेफरेंस आईडी होगा यहाँ पर आपको जो है देखने को मिल जाएगा। इसका आपको जो है स्क्रीनशॉट ले लेना है ताकि आपको मान लीजिए अपने वोटर आईडी को आपको ट्रैक करना हो कि एक तरह से मतलब वो एसेट हुआ या फिर रिजेक्ट हुआ, तो उसके बारे में आप जो है जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। तो अब इसके बाद यहाँ पर मैं जो है ओके पर क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पर जो है इस तरीके से आप चाहें तो जो है वोटर आईडी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब इसके बाद अगर अपने वोटर आईडी के बारे में स्टेटस चेक करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आपको नीचे एक एक्सप्लोर का ऑप्शन दिखाई देगा, थ्री लाइन्स होगा यहाँ पर, नीचे बाएँ तरफ नीचे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर हमें एक ऑप्शन दिखाई देगा स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन, इस पर हमें क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पर आपका जो भी रेफरेंस आईडी है यहाँ पर आपको लिख देना है। इसके बाद यहाँ पर हमें अपने स्टेट को सिलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका राज्य होगा उसे आपको जो है सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आपको ट्रैक स्टेटस पर क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पर आपके एप्लीकेशन का स्टेटस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर ये जो है इस डेट में सबमिट हुआ है। इसके बाद यहाँ पर ये जो है बीएलओ के पास अपॉइंट होगा। इसके बाद यहाँ पर ये इसका फील्ड वेरिफिकेशन होगा। इसके बाद यहाँ पर ये एक्सेप्ट या फिर रिजेक्ट होगा। अगर आपका एक तरह से एप्लीकेशन एक्सेप्ट हो जाता है तब आपका जो है voter ID card बन जाएगा और बन के भी जो है आपको पोस्ट ऑफिस के माध्यम से मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप चाहें तो जो है बहुत ही आसानी से जो है आप voter ID card के लिए जो है आप आवेदन कर सकते हैं। तो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।